भारत के पाँच ऐसे रहस्यमय मंदिर जिनके बारे में जानकर आपके होश उड़ जाएँगे। नंबर एक, तिरुपति बालाजी। दुनिया का एकमात्र ऐसा मंदिर जहाँ न सिर्फ पुरुष अपने बाल का दान करते हैं बल्कि महिलाएँ भी अपने बालों का दान करती हैं। इस मंदिर में भगवान की मूर्ति को इतना जीवित माना जाता है कि यहाँ मूर्ति पर पसीना आता है और मूर्ति पर बाल स्थित है और ये बाल इतने रहस्यमय है जो कभी उलझते भी नहीं है। ये मंदिर भारत के आंध्र प्रदेश में स्थित भगवान विष्णु जी को समर्पित है। भारत के इस मंदिर में प्रत्येक वर्ष करोड़ों लोग दर्शन करने और अपनी मनोकामना पूर्ति हेतु विनती करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भगवान विष्णु जी का ये मंदिर भारत के सबसे धनी मंदिरों की सूची में भी शुमार है। नंबर दो, कामाख्या माता मंदिर। असम के गुवाहाटी में स्थित माता सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक यह मंदिर भारत में काफी प्रसिद्ध है। तांत्रिक लोगों का इस मंदिर से काफी आस्था जुड़ा हुआ है। यहाँ पर दुनिया भर के तांत्रिक विशेष दिनों में एकत्रित होते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार यहाँ पर देवी सती की योनि गिरी थी। यहीं भगवती की महामुद्रा यानी योनिकुंड स्थित है। यहाँ एक पत्थर से हर समय पानी निकलता है। कहते हैं कि महीने में एक बार इस पत्थर से खून की धारा निकलती है। ऐसा क्यों और कैसे होता है, यह आज तक किसी को पता नहीं है। मानते हैं कि तीन दिन देवी मासिक धर्म से रहती हैं। इस दौरान पास में स्थित ब्रह्मपुत्र नदी का पानी तीन दिन के लिए लाल हो जाता है। ऐसा कहते हैं कि पानी का ये लाल रंग कामाख्या देवी के मासिक धर्म के कारण होता है। नंबर तीन, श्री राम मंदिर, अयोध्या। भारत के सबसे चर्चित मंदिरों की सूची में पहला नाम फिलहाल श्री राम मंदिर अयोध्या का है। बता दें, 500 वर्षों से चली आ रहे इस विवादित जमीन का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में सुनाया और इस साल बनकर तैयार हो गया है। 22 जनवरी 2024 को पूरा भारत श्री राम जी के 500 वर्षों के वनवास को भुलाकर पूरे भारत में दिवाली मनाने की तैयारी में है। बता दें, 2024 में गूगल पर सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाला मंदिर श्री राम मंदिर अयोध्या ही है। हर भारतीय इस मंदिर में दर्शन करने के लिए काफी उत्साहित है। नंबर चार, केदारनाथ मंदिर। उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित केदारनाथ मंदिर साल में सिर्फ छह महीने ही खुला रहता है, लेकिन इसी छह महीने में इस मंदिर में विराजमान भगवान शिव के दर्शन करने हर साल करोड़ों लोग जाते हैं। यह मंदिर भारत की सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। बता दें, इस मंदिर के बंद होने के कुछ ही दिनों बाद इसके दोबारा खुलने का इंतजार लाखों श्रद्धालु ऐसे करते हैं जैसे कि इस मंदिर में जाकर भगवान शिव का दर्शन करना ही उनका मंजिल है और वे लोग इस मंजिल को पाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आपको बता दें कि केदारनाथ मंदिर पंच केदार, चार धाम और भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में भी शामिल है। नंबर पांच, वैष्णो देवी मंदिर। जम्मू कश्मीर के कटरा से करीब 18 किलोमीटर दूर स्थित माता वैष्णव मंदिर भारत के सबसे प्रसिद्ध हिंदू मंदिरों में से एक है। नवरात्रि के समय इस मंदिर में लाखों श्रद्धालु माता के दर्शन करने आते हैं। बता दें, कुछ साल पहले माता वैष्णो देवी मंदिर तक जाने के लिए कटरा से पैदल ही जाना पड़ता था, लेकिन वर्तमान में माता वैष्णो देवी मंदिर तक जाने के लिए घोड़ा, पालकी, बैटरी कार और हेलीकॉप्टर की सुविधा भी उपलब्ध करा दी गई।